Shraddha intermediate college, Kachnar, Rajatalab, Varanasi, कक्षा बारह, वाणिज्य वर्ग का। आज का भी हमारा विषय है बही खाता व लेखा शास्त्र। जैसा कि हमने पहले आपको थियरी बताया था, लेकिन आज का हमारा टॉपिक रहेगा न्यूमेरिकल रिलेटेड, ठीक है? तो आइए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन से क्या प्रोसेस है, कैसे कैसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। इससे पहले आप लोग अपने पास बुक रख लीजिएगा, बुक से क्वेश्चन देखिएगा और उसके बाद इसके सोल्यूशन को देखिएगा, जिससे आपको बेटर समझ में आए। देखते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, एक फर्म की निम्नलिखित सूचनाओं से साझेदारों के पूंजी खाते तैयार कीजिए। जब पूंजी परिवर्तनशील है और जब पूंजी अस्थाई है, दोनों कंडीशन में निकालना है, जब पूंजी अस्थाई हो और जब पूंजी परिवर्तनशील हो। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या क्या कह रहा है। यहाँ तीन पार्टनर्स हैं, अमित, मोहित, रोहित, ठीक है। प्रारंभिक पूंजी क्रेडिट, ओपनिंग कैपिटल क्रेडिट है पैंतालीस हज़ार, पैंसठ हज़ार, पचहत्तर हज़ार। अतिरिक्त पूंजी केवल अमित लाया है आठ हज़ार, मोहित और रोहित दोनों नहीं लाए हैं। आहरित पूंजी कैपिटल विथड्रा, पूंजी निकाल लिए हैं तो अमित ने नहीं निकाला, मोहित ने तीन हज़ार रुपये और रोहित ने पाँच हज़ार रुपये। पूंजी पर ब्याज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दो हज़ार चार सौ पचास, तीन हज़ार तीन सौ पच्चीस, तीन हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये है। कमीशन इनको दिया जाता है, अमित को कुछ भी नहीं, मोहित को पैंतालीस सौ रुपये, रोहित को भी कुछ भी नहीं। साझेदारों का आहरण बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार और दस हज़ार है। आहरण पर ब्याज छः सौ, चार सौ पचास, तीन सौ रुपये। लाभ का हिस्सा है बीस हज़ार, चालीस हज़ार, साठ हज़ार। ये तो हमारे क्वेश्चन का प्रारूप था। अब इसके बेस पर हम क्या करेंगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। तो आइए हम देखते हैं। हमें यहाँ पर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना है। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में पहला टॉपिक हमारा रहेगा व्हेन कैपिटल इज फिक्स्ड, जब हमारी पूंजी अस्थाई हो तब। पर्टिकुलर अमित, मोहित, रोहित, पर्टिकुलर अमित, मोहित, रोहित, तीनों के अमाउंट का अलग अलग कॉलम बन जाएगा। तो हम पहले चलते हैं क्रेडिट साइड। देखिए बाई बैलेंस बीडी, ये उनकी स्टार्टिंग की पूंजी है पैंतालीस हज़ार रुपये, पैंसठ हज़ार रुपये, पचहत्तर हज़ार रुपये, ठीक है। आगे कैपिटल फिक्स्ड है, इसके लिए यहाँ पे salary, commission, interest on capital etcetera चीज़ें ये सब नहीं जाएंगी। By cash account additional capital, cash account में एडिशनल कैपिटल जो भी दिया है, तो केवल अमित दिया था आठ हज़ार रुपये, मोहित रोहित ने कोई एडिशनल कैपिटल यहाँ नहीं लगाया था।
इधर आ जाएँगे, बाकी तो क्रेडिट साइड में कोई मदें नहीं जाती हैं। इधर आ जाएँगे तो टू कैश अकाउंट विथड्रॉ, उन्होंने जो पूंजी निकाली थी, तो अमित ने तो कुछ नहीं निकाला था, मोहित और रोहित ने तीन हज़ार पाँच हज़ार रुपये निकाले थे। तो अब हमारे पास कोई ऐसे मद नहीं रह गए, कोई ऐसे आइटम्स नहीं रह गए जो कि हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट में ले जाएँ। बाकी निकाल लेते हैं, पैंतालीस हज़ार आठ हज़ार जोड़ देंगे, तिरपन हज़ार, पैंसठ हज़ार, पचहत्तर हज़ार रुपये घटा देंगे इधर डेबिट साइड का योग, घटाने के बाद बैलेंस सीडी आ गया तिरपन हज़ार, बासठ हज़ार और सत्तर हज़ार। तो ये तो हमारा हो गया पहला topic when capital is fixed. लेकिन आगे जब चलेंगे तो आ जाएगा हमारा व्हेन कैपिटल is floating. ठीक है, तो यहाँ पे हमको थोड़ा सा ध्यान देना होगा, इसमें थोड़ा अधिक मदें जाती हैं। तो देखिए ध्यान से केयरफुली, वही प्रोसेस रहेगा पर्टिकुलर अमित मोहित रोहित का, पर्टिकुलर अमित मोहित रोहित। देखते हैं बाई बैलेंस बीडी पैंतालीस हज़ार, पैंसठ हज़ार, पचहत्तर हज़ार रुपये, ये उनकी ओपनिंग कैपिटल है। By cash account additional capital, अतिरिक्त पूंजी उन्होंने जो लगाया था, तो केवल आठ हज़ार रुपये कौन लगाया है, अमित लगाया है, मोहित रोहित एडिशनल कैपिटल नहीं दिए हैं। आगे है बाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दो हज़ार चार सौ पचास, तीन हज़ार तीन सौ पच्चीस, तीन हज़ार आठ सौ पचहत्तर, ये हमारे क्वेश्चन से हमको मिल जाता है। बाई कमीशन, कमीशन केवल मोहित को दिया जाता है पैंतालीस सौ रुपये, बाकी किसी को नहीं दिया जाता है। आगे बाई प्रॉफिट, तो जो वहाँ पे प्रॉफिट लाभ का हिस्सा था, शेयर ऑफ प्रॉफिट्स था, बीस हज़ार, चालीस हज़ार और साठ हज़ार रुपये, ये सब चीज़ें हमने दिखा दिया। चलते हैं क्रेडिट साइड में, तो टू ड्रॉइंग्स जो उन्होंने आहरण किया था, तो बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, दस हज़ार। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग छः सौ, चार सौ पचास, तीन सौ। फिर टू बैंक विथड्रॉ, विथड्रॉ कौन कौन किया है, तो अमित नहीं किया था, मोहित रोहित तीन हज़ार और पाँच हज़ार रुपये किए थे। लिखने के बाद में अब कोई मद इसमें नहीं बचती हैं, हम क्या करेंगे, बाकी निकाल लेंगे। इधर की योग को जोड़ देंगे, जोड़ देंगे, तीनों चीज़ें अधिक हैं और इधर क्या है, कम है। इधर का भी क्रेडिट अलग जोड़ लेंगे, डेबिट अलग, दोनों को जोड़ करके एक दूसरे से घटा करके बाकी निकाल लेते हैं। बाकी निकालेंगे तो पाँच हज़ार चार चौवन हज़ार आठ सौ पचास रुपये, चौरानवे हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये, एक लाख तेईस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये। ठीक है, ये हमारी बाकी निकल गई तीनों। अब इसके बेसिस पर हम यहाँ पे खाता क्लोज कर देंगे। तो ये तो रहा हमारा पहला क्वेश्चन। इसमें दो चीज़ें दिया था, when capital is fixed and when capital is floating, ये हो गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को बताते हैं। देखिए न्यूमेरिकल है, बुक रखिए, आप लोग भी सॉल्व कीजिए, जहाँ प्रॉब्लम हो आप लोग पूछिए, क्योंकि अगर एक तरफ से क्वेश्चन बताने लगेंगे तो ये आपका फर्स्ट पार्ट है बुक का, इसमें एक एक चैप्टर में चालीस बयालीस क्वेश्चन दिए हैं। पूरा क्वेश्चन बताना उतना ही मुश्किल है। जान जी फिर लास्ट में वही लेट होने लगता है। तो इसके लिए आप लोग करेंगे क्या कि थोड़ा सा कुछ क्वेश्चन अपने से भी सॉल्व करेंगे, जहाँ प्रॉब्लम होगी आप लोग डिस्कस करेंगे। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरे पे, दूसरा आप लोगों के लिए छोड़ दिए हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, जहाँ प्रॉब्लम होगी आप लोग पूछिएगा। देखिए, एक अप्रैल 2020 को गोविंद एवं गोपाल क्रमशः एक लाख पचास हज़ार रुपये, एक लाख पचास हज़ार रुपये और एक लाख पूंजी से व्यापार प्रारंभ किया। वर्ष के दौरान एक अक्टूबर 2020 को गोविंद ने पच्चीस हज़ार रुपये, गोपाल ने दस हज़ार रुपये अतिरिक्त पूंजी के रूप में लगाए। पूंजी पर ब्याज क्रमशः पाँच परसेंट प्रति वर्ष दिया जाएगा। यहाँ ध्यान दीजिएगा, प्रति माह की बात नहीं किया गया है, प्रति वर्ष स्पष्ट रूप से कहा गया है। तो जो बीच में पूंजी लगाई गई है उसका मंथली के हिसाब से कैलकुलेशन किया जाएगा। और 31 मार्च 2021 को गोविंद एवं गोपाल को पूंजी पर देय ब्याज की गणना कीजिए एवं आवश्यक जर्नल प्रविष्टियाँ कीजिए। तो आ जाइए हम लोग पहले कैलकुलेशन कर लेते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का, उसके बाद जर्नल एंट्री बताते हैं। देखिए यहाँ पे गोविंद पहले एक लाख पचास हज़ार रुपये लगाया था, तो ये तो एक अप्रैल को ही लगा दिया था, स्टार्टिंग इसकी ओपनिंग कैपिटल है, तो इस पर क्या करेंगे, पूरा एक साल के लिए ब्याज निकाल लेंगे। तो एक लाख पचास हज़ार गुणे पाँच बटे सौ कर देंगे, पचहत्तर सौ आ जाएगा, ठीक है। आगे फिर पच्चीस हज़ार रुपये उसने एडिशनल कैपिटल लगाया था, ये कब लगाया था, एक अक्टूबर को। तो एक अक्टूबर से आप गिन लीजिए इकतीस मार्च तक कितने महीने आते हैं, तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, छः महीने। तो छः महीने के लिए ब्याज चार्ज होगा इस इस आ, इस पूंजी पर पच्चीस हज़ार पर छः महीने के लिए। तो पच्चीस हज़ार गुणे पाँच बटे सौ इंटरेस्ट रेट है, गुणे छः बटे बारह मतलब ये महीना है, कितने महीने के लिए लगाया है। तो निकाल लेंगे कैलकुलेट करके तो आ जाएगा इसका छः सौ पच्चीस रुपये। पचहत्तर सौ और छः सौ पच्चीस दोनों जोड़ देंगे इक्यासी पच्चीस, ये तो आ गया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किसका, गोविंद का। सेम प्रोसेस गोपाल के साथ भी करेंगे। तो जब गोपाल की बात आएगी तो वहाँ पे देखिए गोपाल पहले एक लाख रुपए लगाता है एक साल के लिए, तो एक लाख गुणे पाँच बटे सौ कर देंगे, पाँच हज़ार रुपये आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद उसने एडिशनल कैपिटल सेम डेट को एक अक्टूबर को लगाया था दस हज़ार रुपये, तो दस हज़ार वो भी छः महीने के लिए लगाएगा, मतलब एक बटे दो, छः बटे बारह मतलब एक बटे दो। तो यहाँ कर देंगे एक लाख दस हज़ार गुणे पाँच बटे सौ गुणे एक बटे दो। तो ये हमारा आ जाएगा दो सौ पचास रुपये। दोनों को जोड़ देंगे, पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये आ गया इसका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अब देखिए दोनों के लिए हमने अलग अलग लेखा कर दिया है। Interest on capital account debit to partners capital account. यदि चाहते तो दोनों के इंटरेस्ट को जोड़ के एक साथ दिखा सकते थे, लेकिन हमने आपको अलग अलग करके दिखा दिया जिससे आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ जाए। तो interest on capital account debit to partners capital यानी गोविंद कैपिटल लिखना चाहिए था, इक्यासी पच्चीस हो गया इसका। और फिर वही process interest on capital account debit to यहाँ लिखेंगे गोपाल्स कैपिटल पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये, ठीक है। तो ये पहला और तीसरा क्वेश्चन हो गया, आगे हम आपको बताते हैं।
यहाँ देखिए छठवां क्वेश्चन है। मिस्टर सक्सेना एक फर्म के साझेदार हैं। वे प्रति माह पाँच सौ रुपये आहरण करते हैं, प्रति माह आहरण करते हैं पाँच सौ रुपये। आहरण पर ब्याज की दर छः परसेंट वार्षिक है और लेखा पुस्तकें इकतीस मार्च को खाता बंद करती हैं। वर्ष 2012-13 के लिए आहरण पर ब्याज की गणना कीजिए। यदि राशि प्रत्येक माह के प्रारंभ में निकाली जाती हो और राशि प्रत्येक माह के अंत में निकाली जाती हो। दो कंडीशन है, दोनों कंडीशन के लिए हमने आपको पहले बताया था कि यदि राशि प्रत्येक माह के प्रारंभ में निकाली जाती है तो छः दशमलव पाँच मंथ लेते हैं, प्रत्येक माह के मध्य में आहरण होता है तो छः माह लेते हैं और प्रत्येक माह के अंत में आहरण होता है तो पाँच दशमलव पाँच माह लेते हैं। तो आइए सोल्यूशन देखते हैं। देखिए पाँच सौ रुपये वो प्रत्येक माह निकालते हैं तो एक साल में वो कितना निकालेंगे, छः हज़ार रुपये। छः हज़ार रुपये तो उन्होंने टोटल क्या किया, आहरण किया। अब देखिए छः हज़ार आहरण पर फर्स्ट कंडीशन के थ्रू हम पहले इस कैलकुलेशन करेंगे, राशि प्रत्येक माह के प्रारंभ में निकाली जाती है तो क्या होगा, तो छः हज़ार गुणे छः बटे सौ जो कि छः परसेंट वार्षिक ब्याज है गुणे छः दशमलव पाँच बटे बारह, कैलकुलेट कर लेंगे। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर लिए, छः से काट दिए बारह को दो आ गया, दो से काट दिए साठ को तीस आ गया, तो तीस गुणे छः दशमलव पाँच आ गया एक सौ पंचानवे रुपये। ये हो गया आहरण पर ब्याज, ठीक है। और दूसरा कंडीशन क्या था, राशि प्रत्येक माह के अंत में निकाली जाती है तो तो छः हज़ार गुणे पाँच दशमलव पाँच बटे बारह ये माह है, गुणे छः बटे सौ आहरण पर ब्याज की दर है। कट पीट कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, छः से बारह को काट दिए दो आ गया, दो से साठ को काट दिए तीस आ गया, तीस गुणे पाँच दशमलव पाँच कर दिए, हमारे पास क्या आ गया एक सौ पैंसठ रुपये। तो ये हमारा छठवां क्वेश्चन हो गया।